पूरे शेहर में चर्स की बो पहली हुई थी, में जिस गिली, पार्क, रिस्तुरान असबवे से गुजरता था, वहां से चर्स की बो आती थी, सौकों पर भी हर दूसरा शक्स चर्स के मरगौले उड़ाता हुआ गुजरता था, लोग पार्क्स और ट्रेनों में टन नजर आते थे, ये अमरीका को डोनल्ड ट्रम्प का तोफ़ा था, ट्रम्प ने अपने दोर में चर्स को लीगल करार दे दिया था, जिसके बाद अब य ट्रेर का कारोबार नहीं करना चाहिए, ये नशाखवातीन और तालिब इल्मों में भी आम है, और चर्श भी इससे नहीं बच्चे, पादरी और नंस बे चर्स कीती है, ड्राइवर्स में भी ये इल्लत आम है, अब अगर किसी टैक्सी आउबर में बैठें तो आपको वहा अब देखने वाली बात है, अमरीका में हम जिन्स परस्ती और ट्रांसजेंडर की कबाहत भी तेजी से पहल रही है, ज्यादा तर रियासतों ने इसे तसलीम भी कर लिया है, और ये अब इसे प्रोमोट भी कर रही है, स्कूलों में भी उस्ताद बच्चों को बताते हैं, अ इससे हम जिन्सी परस्ती की प्रोमोशन अहुसला अफजाई हो सके, सोशल मीडिया ने भी इस बिदत में एहम करदार अदा किया, ये भी जान बोज़ कर ऐसा मवाद दिखाता है, जिससे इस इल्लत की तरवीज हो, लहाज़ा अमरीका में मुसल्मान बिलखुस पाकिस्तान और शाम को इस रकम से शराब और चर्स खरीब लेते हैं, उन्हें खाना दूसरे लोग दे देते हैं, या कोई ना कोई NGO पहुचा देती है, ये डस्ट बेनों से भी खुराक निकाल कर खाते हैं, मैंने थोड़ी सी तहकी की तोपता चला उनमें से ज्यादातर लोग फौज स नहीं हो सकता, दूसरा जंग की हौलनाकी की वज़े से उनके जहन बुरी तरह मुतासिर हो चुके होते हैं, ये वापस आकर अकर अपनी गर्ल फ्रेंड, बीवी आघरवालों से लड़ना शुरू कर देते हैं, और निजज़ता सलक पर आ जाते हैं, उनके रवये में भी साबिक फौजियों की जहनी हालत है, ये लोग महाज से नफसियाती मरीज बन कर वापस आते हैं, और अमरीका में शिद्दत पसंदी, गतल औगारत गिरी और दहशत गर्दी का बाइस बनते हैं, चुनाचा अमरीकी हुकूमत का बेतहाशा सरमाया, तवानाई और वक्त उन की डीब्रीफिंग और नफसियाती बहाली पर जाया हो रहा है, और ये दुनिया की वाहिद सपर पावर के लिए लमहा फिक रिया है, मुझे चौथा मुझाहिदा मोबाइल फोन की चार्जिंग साकट्स का हुआ, हम अपने मुर्ट में किसी भी जगा चले जाएं, हमें फो से बड़ा नेट वर्क है, इसकी 80 फीसद काफी शाप्स में साकट्स नहीं है, रिस्तूरान और दुकाने भी सिर्फ अपने गाहकों को ये सहूलत देती हैं, मुझे टाइम स्कॉयर में फोन चार्ज करने के लिए जूता खरीदना पड़ गया क्योंके स्टार बक्स में साशा इजाफा हो चुका है, काफी शाप्स और अवामी मकामात पर लोग सारा सारा दिन फोन चार्ज करते रहते थे, इससे बिजली के बिलों में इजाफा हो रहा था, लहाजा ज्यादा तर ब्रेंट्स ने अपने आउटलेट से साकट्स बंद करा दे, गवर्न्मिन्ट न से जादातर लोग इस हकीकत से वाकिफ नहीं हैं, अगर चार्जर साकित में लगा हो और सुइच आन हो तो ये बिजली खर्च करता रहता है, पाकिस्तान में बिलों और बिजली की खपत में इजाफे की एक वज़ा चार्जर्स भी हैं, मुल्क में 18 करोर फोन हैं, इतने ही और अगर एक चार्जर रोजाना एक यूनिट बिजली खर्च करे तो ये, मिदार 18 करोर होगी गुया मुल्क में रोजाना 18 करोर यूनिट बिजली फोन चूस जाते हैं, और अगर चार्जर्स चार्ज के बाद भी साकित में लगे हैं, तो आप इसको चार से जर्ब दे ले अब सवाल यह, किया ये इसराफो नहीं? और क्या हम अमरीका से सीखकर इस इसराफों से बचकश नहीं सकते। मैंने अमरीका, मैं एक नया ट्रेंड भी देखा और ये ट्रेंड है, तप अमरीका में टप की रवाय़ पुरानी है, मैं 2000 में पहली मरतबा, अमरीका गया था तो इस वक्त भी टप देना लाजिम था लेकिन अब इस रुजहान में चूल पिन की हद तक इजाफा हो चुका है मैंने स्टारबक्स में देखा क्रेडिट कार्ड के इस्तेमाल से कबल मशीन पर टप का लफ्स जली हुरूफ में नजर आता था और अब जब तक 9 आयस को टच नहीं करते थे इस वक्त तक कार्ड नहीं चलता था रिस्तुरानों में भी बिल पर सबसे उपर मोटे फानेक में टप लिखा होता था और गाहक अगर टप ना दे तो वेटर से लेकर मालिक तक बुरा सा मुनह बनाते थे अमरीका में क्योंके ज़्यादा तर पे मिनट्स कार्ड से होती हैं चुनाचा गाहक कार्ड से भी टप दे सकते हैं ये टप के आप्शन को किल्क करके इजाफी आमाउंट लिखते हैं और इसके बाद OK का बटन दबा देते हैं और यूँ टप धी बिल के साथ कर जाती है हुआ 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 है झाल झाल हुआ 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 झाल झाल